आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, उभयनिष्ठ आधार विन्यास में किसी ट्रांजिस्टर में किसी ट्रांजिस्टर की धारा लब्धि का मान दिया गया है शून्य दशमलव नौ छः है। यदि उत्सर्जक धारा में पाँच मिली एम्पियर का परिवर्तन होगा तो संग्राहक धारा में संगत कितना परिवर्तन होगा और आधार धारा में जो परिवर्तन होगा उसकी भी गणना करनी है। चूँकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें धारा लब्धि की या current gain की, तो धारा लब्धि किससे प्रदर्शित की जाती है? जो उभयनिष्ठ आधार विधा होती है उसमें धारा लब्धि का जो सूत्र होता है वह दिया जाता है। कैसे दोस्तों? अल्फा बराबर इसे डेल आई सी के बटे में क्या दिया जाता है दोस्तों? डेल आई ई से दिया जाता है। चूंकि अब देखिए क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास में क्या कर रहा है, हम हमें कहा गया है कि पाँच मिली एम्पियर का परिवर्तन करते हैं हम हमारी कौन सी धारा में, उत्सर्जक धारा आई ई में, अर्थात आई सी हमारे पास में कौन सी धारा है दोस्तों, यह हमारे पास में संग्राहक धारा है, ठीक है। और जो हमारे पास में आई ई है दोस्तों, वह कौन सी धारा होती है, वह होती है उत्सर्जक धारा, ठीक है। तथा अगर आई बी की बात करें तो यह कौन सी है दोस्तों, आधार की धारा। इस स्थिति में अगर दोस्तों हम लोग बात करते हैं तो हमें यह सूत्र पता होता है किसमें, उभयनिष्ठ आधार विधा में जो धारा लब्धि दी जाती है किससे दी जाती है, आईसी के बटे में आई ई। चूंकि दोस्तों हमें कहा गया है कि परिवर्तन हो रहा है इसलिए हमने क्या लिखा है, डेल आई सी के बटे में डेल ई। अतः हम लोग लिख सकते हैं दोस्तों अल्फा का मान कितना दिया गया हमारे पास में, जीरो दशमलव नौ छः दिया गया है। डेल आई सी का मान हमें ज्ञात करना है और हमारे पास में डेल ई का मान कितना दिया गया है, पाँच मिली एम्पियर, ठीक है। तो मैं इसको दोस्तों परिवर्तित नहीं कर रही हूँ मैं, ठीक है, पाँच मिली एम्पियर डायरेक्ट लिख देती हूँ या फिर पाँच गुना दस की घात ऋण तीन लिख देती हूँ, ठीक है। दोस्तों जब इसको आप हल करेंगे तो आपके पास में डेल आई सी का मान प्राप्त होगा, अर्थात जो परिवर्तन हुआ आई सी धारा में वह बताएगा आपको कितना होगा, यह चार दशमलव आठ मिली एम्पियर के बराबर का परिवर्तन हुआ। इसको समीकरण क्रमांक एक दे देते हैं। और चूंकि अगर आप दोस्तों जानते हैं किसकी हम लोग बात करते हैं, संग्राहक धारा, उत्सर्जक धारा और आधार धारा, तीनों के मध्य का जो संबंध होता है वह क्या होता है, आई ई बराबरी से आई सी प्लस आई बी के बराबर होता है, जहां आई सी और आई बी क्रमशः क्या है, उत्सर्जक तथा आधार की धाराएं है। इस स्थिति में अगर दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्या लिख दें, आई ई की जगह पे दोस्तों हम, हमें, हम लोग को क्या लिखना है, यहाँ पे हमें आई बी का मान ज्ञात करना है। देखिए प्रश्न में कहा गया है आधार धारा में परिवर्तन की भी हमें गणना करनी है। इस स्थिति में हम लोग हमारे समीकरण क्रमांक, अगर मैं इसको सॉरी इसको समीकरण क्रमांक एक नाम दे दूं और इसको समीकरण क्रमांक दो नाम दे दूं, तो समीकरण क्रमांक एक इसको नाम दे देते हैं तीन, तो समीकरण क्रमांक कौन सा दोस्तों, एक तथा तीन से क्या होगा, अल्फा बराबरी से डेल आई सी के बटे में क्या होगा यहाँ पे, यह हो जाएगा हमारा I C plus I B, del I C plus del I B के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग दोस्तों अल्फा का मान दिया गया है जीरो दशमलव नौ छः गुना सॉरी इक्वल टू कितना दिया है, बराबर इसे डेल आई सी का मान कितना हो जाएगा हमारे पास में, इसका मान दोस्तों प्रश्न के अनुसार कितना निकाला हम लोगों ने, चार दशमलव आठ मिली एम्पियर दस की घात ऋण तीन, ठीक है। और इसके बटे में क्या हो जाएगा, चार दशमलव आठ मिली एम्पियर, या इसको मैं गुना में लिख देती हूँ दोस्तों दस की घात ऋण तीन धन डेल आई बी का मान हमें ज्ञात करना है। इस स्थिति में दोस्तों पक्षांतर कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, चार दशमलव आठ मिली, ठीक है, ampere plus del I B बराबर इसे चार दशमलव आठ गुना दस की घात ऋण तीन के बटे में जीरो दशमलव नौ छः, या इसको हम लोग लिख सकते हैं दोस्तों डेल आई बी बराबर इसे क्या हो जाएगा, पाँच मिली एम्पियर, ठीक है। और चूंकि दोस्तों यहाँ पे हमारे पास में योग में क्या है, चार दशमलव आठ गुना दस की घात ऋण तीन मिली साथ में अभी लोग लेके चल रहे हैं, इस स्थिति में हम लोग उसको आगे लिख सकते हैं डेल आई बी का मान कितना हो जाएगा, पाँच मिली एम्पियर, अर्थात इसको दस की घात ऋण तीन गुना पाँच गुना दस की घात ऋण तीन में से चार दशमलव आठ गुना दस की घात ऋण तीन को घटाएंगे तो कितना उत्तर आएगा, डेल आई बी का हमारे पास में उत्तर आएगा जीरो दशमलव दो गुना दस की घात ऋण तीन एम्पियर, या हम लोग लिख सकते हैं डेल आई बी बराबर इसे कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव दो मिली एम्पियर के बराबर। अर्थात यही हमारे प्रश्न का उत्तर था कि हमें क्या करना था, दो चीज़ें ज्ञात करनी थी। एक हमें तो उत्सर्जक मतलब कॉमन बेस या हम लोग कह सकते हैं उभयनिष्ठ आधार विधा में हमारे पास में दोस्तों का, का, का क्या कहा गया था, संग्राहक धारा का मान पूछा गया था तथा आधार धारा में परिवर्तन की गणना भी करनी थी। तो दोनों ही हमारे पास में आ गई है। हमारे पास में जो उत्सर्जक धारा आईसी का मान आया है, ठीक है, वह क्या आया दोस्तों, आईसी का मान हमारे पास में यहाँ से आया है समीकरण क्रमांक दो से। आप देखें तो यह हमारे पास में आईसी का मान है चार दशमलव आठ मिली एम्पियर तथा अगर हम लोग बात करते दोस्तों आधार में परिवर्तित धारा, ठीक है, वो कितनी है, शून्य दशमलव दो मिली एम्पियर के बराबर। यही हमारे प्रश्न का उत्तर था दोस्तों। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।